चलिए दोस्तों, आपको कुछ अलग तरीके से बताते हैं कि लायक का विलोम शब्द क्या होता है और आज के इस वीडियो के अंदर आपको लायक के विलोम शब्द के बारे में हम अच्छे से अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि विलोम शब्द किसे कहते हैं, ताकि आप लायक के विलोम शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि वे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देते हो उन्हें विलोम शब्द कहते हैं। और वहीं पर अगर हम लायक के विलोम शब्द की बात करते हैं तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि लायक का विलोम शब्द नालायक होता है, यानी दोस्तों लायक का विलोम शब्द नालायक होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ हो रहे हैं कि लायक का विलोम शब्द नालायक होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इन्हें और भी अधिक अच्छी तरह से याद करना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि लायक का अर्थ क्या होता है और नालायक का अर्थ क्या होता है। तो आइए दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि लायक का अर्थ क्या होता है। दोस्तों लायक का हिंदी में अर्थ होता है उचित या ठीक, यानी जो ठीक होता है या उचित होता है उसे लायक कहते हैं। और वहीं पर अगर हम नालायक के अर्थ की बात करते हैं तो दोस्तों नालायक का हिंदी में अर्थ होता है अयोग्य या मूर्खतापूर्ण आचरण करने वाला, यानी जो योग्य नहीं होता है या फिर मूर्खतापूर्ण आचरण करने वाला व्यक्ति होता है उसे नालायक कहा जाता है। तो इस तरह से दोस्तों आपने अब समझा कि लायक का अर्थ क्या है और नालायक का अर्थ क्या है, तो आप अब यह और भी अधिक अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि लायक का विलोम शब्द क्या होता है। तो आइए दोस्तों अब हम एक बार इसके बारे में फिर से बात करते हैं कि लायक का विलोम शब्द क्या होता है। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि हिंदी व्याकरण के अनुसार लायक का विलोम शब्द नालायक होता है, यानी दोस्तों लायक का विलोम शब्द नालायक होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि लायक का विलोम शब्द नालायक होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।